नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अनुज और स्वागत करता हूं आप सभी लोगों का delhi police constable 2023 के स्पेशल सेशन में। आप सभी लोगों को पता है कि 31 दिसंबर यानी कि साल का जो आखिरी दिन था उसको आपका जो रिजल्ट है वो आउट कर दिया गया। आप सभी लोगों ने अपना रिजल्ट चेक भी कर लिया, आपको पता भी लग गया होगा कि आपका सिलेक्शन हुआ है या नहीं हुआ है। रिजल्ट के साथ ही बहुत सारे कैंडिडेट्स के डाउट भी निकलकर सामने आए हैं, सो उन्हीं के ऊपर आज की वीडियो बेस्ड रहने वाली है, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे नॉर्मलाइजेशन के ऊपर, ncc सर्टिफिकेट्स के मार्क्स के ऊपर, क्विक कंपैरिजन भी हम यहाँ पर करने वाले हैं, साथ में ही फिजिकल पास कितने कैंडिडेट्स कर सकते हैं उसके ऊपर बात करेंगे, final cut off में कौन बाहर हो सकता है उसके ऊपर बात करेंगे, आपके स्कोर कार्ड के ऊपर भी डिस्कस करेंगे। सो वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाली है, एंड तक आप वीडियो को जरूर देखिएगा। सो सबसे पहले हम यहाँ पर बात करते हैं नॉर्मलाइजेशन को लेकर। बहुत सारे बच्चों के सवाल हैं कि ये जो स्कोर आया है यानी कि ये जो कट ऑफ आई है ये नॉर्मलाइजेशन के साथ आई है या नॉर्मलाइजेशन के बिना आई है, क्योंकि बहुत सारे बच्चे ये पूछ रहे हैं कि सर जो मेरे मार्क्स थे वो तो मैंने जो कैलकुलेट किए वो कम है, उसके बाद भी मेरा सिलेक्शन हो रहा है, तो ये चक्कर क्या है, कहीं बाद में मुझे वापस से तो मेरा जो सिलेक्शन हुआ है उसको, अ, वापस से रद्द तो नहीं कर देंगे। तो यहाँ पर देखिए जो ये स्कोर आया है यानी कि ये जो कट ऑफ आपकी आई है ये किसके साथ आई है, प्लस यहाँ पर लगा रहा हूं ताकि इसके साथ मैं लिख भी देता हूं विद नॉर्मलाइजेशन, ठीक है। जो नॉर्मलाइजेशन हुआ है उसके साथ आपके कट ऑफ निकाली गई है, यानी कि अगर आपके नंबर थे, मान लो आपके नंबर कितने थे, मान लो बासठ नंबर थे आपका, ठीक है, कट ऑफ आपकी गई है मान लो पैंसठ नंबर के ऊपर, ठीक है, तो यहां पर आपको चार नंबर मिल गए, ठीक है, तो यहां पर आपका स्कोर हो गया छियासठ नंबर, बासठ रो स्कोर था प्लस चार नॉर्मलाइजेशन का हुआ, मिला के टोटल आपका हो गया छियासठ, और आप पैंसठ की कट ऑफ को क्लियर कर गए और आपका जो नाम था वो सिलेक्शन की लिस्ट के अंदर आ गया है। यहां से आपको पता लग गया कि भाई मुझे नॉर्मलाइजेशन का फायदा मिल गया, ठीक है। सो ये जो कट ऑफ निकाली गई है ये नॉर्मलाइजेशन के साथ निकाली गई है, बिना नॉर्मलाइजेशन की ये कट ऑफ नहीं है। नॉर्मलाइजेशन के बाद जो आपका स्कोर बना उसके बाद ये कट ऑफ यहां पर आउट की गई है, ठीक है। पहला डाउट क्लियर हो गया। दूसरा डाउट आता है एनसीसी को लेकर कि जो एनसीसी सर्टिफिकेट है उनके मार्क्स भी क्या इसमें ऐड हुए हैं, क्योंकि हमने फिल किया था कि हमारे पास एनसीसी है। तो देखिए अभी जो ये सीबीटी का जो रिजल्ट आता है ना, सीबीटी का जो रिजल्ट आता है ये आता है आपका विदाउट, विदाउट ncc marks, बिना ncc marks के आपकी जो ये कट ऑफ है ये आउट की जाती है। और इसके भी कुछ रीजंस हैं। रीजंस क्या हैं? वेरिफिकेशन, ठीक है। अब वेरिफिकेशन का क्या सिस्टम है, देखिए आपने बोला कि मेरे पास एनसीसी सर्टिफिकेट है और मैंने अपनी जो एनसीसी सर्टिफिकेट है ना उसके नंबर मुझे दिए जाएं, ठीक है। तो मान लो आपका नंबर पैंसठ बन रहे हैं, प्लस में तीन नंबर आपको और दे दिए, ठीक है, तो यहाँ पर आपके अड़सठ नंबर बन जाते हैं। और जब वेरिफिकेशन की जाती है तो आपकी एनसीसी सर्टिफिकेट है वो वैलिड नहीं पाई जाती है, उसमें कोई दिक्कत है, तो फिर ये माइनस वापस से माइनस करने यानी वापस से पैंसठ नंबर पे लेके आना एक बहुत ही टफ जो है टास्क हो जाएगा। सो इस चीजों से बचने के लिए जो सीबीटी की कट ऑफ है वो विदाउट एनसीसी निकाली जाती है। अभी आपका फिजिकल कंडक्ट करवाया जाएगा, फिजिकल में आपसे एनसीसी सर्टिफिकेट ली जाएगी, उसकी वहां पर वेरिफिकेशन करवाई जाएगी। वेरिफिकेशन के बाद आपके जो मार्क्स है वो जो आपकी फाइनल कट ऑफ जो आती है ना आपकी, जो आपकी है फिजिकल के बाद जो फाइनल कट ऑफ जो आपकी निकाली जाती है, फिजिकल वाली जो कट ऑफ जिसको भी आप बोलते हैं, उसके अंदर आपके जो मार्क्स हैं वो ऐड होके आते हैं, क्योंकि तब तक आपकी जो वेरिफिकेशन वो कंप्लीट हो जाती है तो उनको पता लग जाता है कि हाँ भाई इसको दो नंबर देने हैं या नहीं देने, इसको तीन नंबर देने हैं या नहीं देने, और जिसको देने होते हैं उसके ऐड करके आगे भेज देते हैं ताकि अब उसका जो स्कोर है वो वहां पर एनसीसी सर्टिफिकेट्स के साथ अपडेट होके आ जाए, ठीक है। सो अभी ये विदाउट एनसीसी है, एनसीसी आपके फिजिकल में जब वेरिफिकेशन हो जाएगी उसके बाद एनसीसी के ऐड होंगे, ठीक है। चलिए अब इसके बाद बात कर लेते हैं क्विक कंपैरिजन, और उसी के अंदर ये चारों जो चीजें हैं ये कवर होने वाली हैं कि आपके फिजिकल पास कितने करेंगे, आपका फाइनल कट ऑफ में कौन बाहर हो सकता है, और भी बाकी जो कंपैरिजन के अंदर आती है वो सारी चीजें हम यहाँ पर करने वाले हैं। सो देखिए यहाँ पर जो कंपैरिजन होने वाला है वो 2020 और 2023 के बीच में होने वाला है, ठीक है, क्योंकि प्रीवियस वैकेंसी वही गई थी। सो यहाँ पर सबसे पहले अगर मैं बात करता हूँ फॉर्म्स की कि कितने फॉर्म्स लगाए गए थे, सो यहाँ पर जो फॉर्म्स हैं वो मैं मानता हूँ 29 लाख, ठीक है, 29 लाख फॉर्म भरे गए थे। और यहाँ पर अगर मैं बात करता हूँ तो यहाँ पर भरे गए थे आपके कितने, 32 लाख फॉर्म, ठीक है भाई, 2023 में 32 लाख और 2020 के अंदर आपके कितने थे, 29 लाख, ठीक है। चलिए उसके बाद अटेंडेंस की यहां पर बात करते हैं कि आपकी जो अटेंडेंस है वो क्या आ रही थी कि पेपर देने कितने लोग आपके आए थे, ठीक है। तो यहां पर 15.9 लाख, ठीक है, 15.9 लाख, और यहां पर कितने आपके 15 लाख, ठीक है, 15 लाख 2023 में और 2020 में 15.9 लाख यहां पर, ठीक है। अब यहां पर फिजिकल के लिए जो कैंडिडेट्स थे, ठीक है, फिजिकल के लिए कितने पास किए गए थे, 68,000 आपके, ठीक है, लगभग 68,000 इंक्लूडिंग आपके मेल प्लस फीमेल। और 2023 के अंदर कितना, छियासी हजार पचास candidates including male plus female आपके, ठीक है भाई, मेल फीमेल मिला के छियासी हजार पचास यहाँ पर अड़सठ, और लगभग जो डिफरेंस इनके बीच में आ रहा है वो कितना यहाँ पर आ रहा है, अट्ठारह हजार पचास, यानी कि आप मान सकते हो अट्ठारह हजार लगभग आपका जो डिफरेंस है वो यहां पर आ रहा है, ठीक है। चलिए अभी इसके बाद फिजिकल पास को लेकर भी बात कर लेते हैं कि फिजिकल पास कितने कैंडिडेट 2020 में किए थे, तो यहां पर 15,500 कैंडिडेट्स, ठीक है, 15,500 कैंडिडेट्स ऐसे थे जिन्होंने फिजिकल को पास किया था जब फिजिकल देने गए उसके बाद, ठीक है। अगर इसके साथ यहाँ पर वैकेंसी की भी अगर मैं बात कर लेता हूं तो वैकेंसी 5836 वैकेंसी थी और यहां पर आपकी सात हजार पांच सौ उनचास vacancies and the difference between आपका 2020 2023 के बीच में कितना हो गया, 1713 वैकेंसी जो है उनका यहां पर आपका डिफरेंस है। अब बड़ा सवाल यह है कि जो फिजिकल पास है वो इस बार कितना करेंगे। सबसे बड़ा सवाल कि कितना लगता है कि कितने कैंडिडेट पास करेंगे। तो देखिए जो ये वाला रेशियो है ना 29 लाख और 32 लाख, ये यहां पर मैटर ही नहीं करता, ठीक है। सबसे पहली बात ये चीजें यहां पर मैटर नहीं करती। और मैटर क्यों नहीं करती हैं, क्योंकि फॉर्म यहां पर चाहिए एक करोड़ लोग भरे और यहां पर 5 करोड़ लोग भरे, ठीक है। इनसे कंपटीशन जो है ना वो कभी भी हाई नहीं होता है। कंपटीशन हाई कहां से होता है कि अटेंडेंस क्या थी, अटेंडेंस क्या थी, एक करोड़ लोगों में से कितने लोग पेपर देने आए, वो यहां पर कंपटीशन जो है उसको यहां पर करते हैं, ठीक है। सो यहां पर देखिए पंद्रह पॉइंट नौ, पंद्रह लाख नब्बे हजार, ठीक है, यहां पर पंद्रह लाख, ठीक है। सो आप यहां पर देखिए जो ये डिफरेंस है ना बहुत माइन्यूट है, ठीक है। कोई बहुत ज्यादा डिफरेंस नहीं है कि भाई बहुत ही बम फट रहे हैं या बहुत ज्यादा लाखों के अंदर आपको डिफरेंस देखने को मिल रहा है, बहुत माइन्यूट, जिसको आप नेग्लिजिबल भी यहां पर जो है डिफरेंस बोल सकते हैं कि भाई हाँ एक छोटा सा डिफरेंस है नब्बे हजार लाख कैंडिडेट्स का, लाख प्लस होंगे कुछ ऊपर नीचे, तो इतने कैंडिडेट्स का जो डिफरेंस है वो अटेंडेंस के अंदर देखने को मिल रहा है, ठीक है। अब फिजिकल पास की भी बात कर लेते हैं, ठीक है। अब फिजिकल पास की अगर बात करते हैं तो सिर्फ और सिर्फ सिर्फ और सिर्फ 18,000 कैंडिडेट्स पिछली बार से इस बार ज्यादा यहां पर पास किए गए हैं, ठीक है। सिर्फ और सिर्फ 18,000, कुछ लमसम मिला के और ऊपर आप प्लस माइनस कर लो, लेकिन 18,000 के करीब आपके जो कैंडिडेट्स हैं उनको यहां पर पास किए गए। तो देखिए पिछली बार से 68,000 पे पंद्रह पांच सौ कैंडिडेट्स ने पास किया, ठीक है। इस बार 18,000 और कैंडिडेट्स बढ़ गए हैं भाई, ठीक है। 18,000 में से और एक्स्ट्रा ऐसे हैं जो फिजिकल को पास करेंगे, ठीक है। तो आप 18 में से कितना रेशियो निकाल के चल सकते हो, 18,000 में से मैं मान लेता हूं कि इसका मान कितना ले लो आप, एक तिहाई ले लो कि एक तिहाई लोग तो पास करे ही करेंगे, तो यहां से काटा 6,000, तो मान लो 18,000 में से 6,000 तो ऐसे कैंडिडेट्स होंगे होंगे जो यहां पर फिजिकल को पास और करेंगे एक्स्ट्रा। तो मैं मतलब मान लूं पंद्रह पांच सौ और प्लस में 6,000, ठीक है, तो 15 और 6 21, मतलब कि 21,000 से लेकर 22,000 के बीच में, ठीक है, 21 से 22,000 के बीच में जो कैंडिडेट्स हैं वो आपके यहां पर क्या करेंगे, फिजिकल को यहां पर पास करेंगे इस बार 2023 के अंदर। ये क्विक है, वन थर्ड कैंडिडेट्स मैंने लेके चला हूं कि वन थर्ड तो 18,000 जो एक्स्ट्रा बढ़ गए हैं उनमें से भाई अगर एक्स्ट्रा के भी लेके चलें तो इतना तो प्रीवियस रेशियो ले लेते, इससे आगे भी ले लें तो 21 से 22,000 मान सकते हैं कि भाई एक आइडिया है कि इतने बच्चे पास करने चाहिए, ठीक है। अब बहुत सारी चीजें भी डिपेंड करेंगे, तो आप इसको यहां से 20 से 22,000 के बीच में लेके चलिए कि 20 से 22,000 के बीच में 20,000, 21,000, ऊपर नीचे, लेकिन 20 से बाईस हजार के बीच में जो कैंडिडेट्स है ना आपके, वो यहाँ पर आपके क्या करेंगे, फिजिकल को यहाँ पर पास करेंगे, ठीक है। सो एक क्विक यहाँ पर फिजिकल पास का मैंने आइडिया दे दिया कि कितने कैंडिडेट्स यहाँ पर आपको लगता है कि फिजिकल पास कर सकते हैं। तो इतने के लिए तो आप यहाँ पर तैयार बिल्कुल रहिएगा कि आपके इतने कैंडिडेट्स जो हैं वो यहाँ पर जरूर पास करेंगे, आपके 20 से इक्कीस हजार के बीच में या बाईस हजार के बीच में फिजिकल पास करेंगे, फिजिकल को निकालेंगे, ठीक है। चलिए ट्वेंटी ट्वेंटी 2023, अब एक बार कट ऑफ के बारे में और बात कर लेते हैं, ठीक है। कट ऑफ का क्या कुछ चक्कर है, final cut off का। तो देखिए यहाँ पर आपका अनरिजर्व हो गया, उसके बाद ओबीसी हो गया, ईडब्ल्यूएस हो गया, एससी हो गया और एसटी कैंडिडेट्स हो गए, ठीक है। अब यहाँ पर दो है, ये है आपकी फिजिकल की हो गई और ये आपकी हो गई फाइनल की, ठीक है भाई। ये फिजिकल और ये फाइनल, और सेम यहाँ पर भी ये फिजिकल और ये हो गया आपका final cut off का, ठीक है। सो फिजिकल के लिए देखते हैं तो 61 गई थी आपकी अनरिजर्व की 2021 के अंदर, एंड ओबीसी 58 आपकी यहाँ पर कट ऑफ गई थी, इक्यावन नंबर आपकी गई थी ईडब्ल्यूएस, इक्यावन नंबर एससी और एसटी की जो कैंडिडेट्स की गई थी वो 57। फाइनल की अगर यहाँ पर बात करते हैं तो 72 लगभग पॉइंट्स को मैंने यहाँ रिमूव कर दिया है, 68 ओबीसी, 62 गई थी ईडब्ल्यूएस की, 57 गई थी आपकी एससी कैंडिडेट्स की, और एसटी कैंडिडेट्स की आपकी गई थी 65 यहाँ पर, ठीक है, final cut off. अगर 2023 की फिजिकल की बात करते हैं तो पैंसठ, लगभग पैंसठ छियासठ नंबर मुझे ध्यान नहीं है, इतनी आपकी गई है यहाँ पर ओबीसी की, 60 नंबर गई है आपकी ईडब्ल्यूएस की, 57 आपकी एससी और एसटी की आपकी गई है 58 नंबर, ठीक है। अब यहां पर सबसे बड़ा सवाल आता है, ये तो आप सभी को पता ही है, final cut off जो है वो यहां पर क्या रहेगी, final cut off क्या जा सकती है। तो देखिए final cut off पे जाने से पहले आप एक चीज को समझिएगा कि final cut off depend किस पे करेगी। Final cut off जो डिपेंड करेगी वो आपकी डिपेंड करती है फिजिकल पास के ऊपर, ठीक है, फिजिकल पास के ऊपर। सबसे पहला फैक्टर फिजिकल पास के ऊपर, क्योंकि जितने बच्चे फिजिकल को पास करेंगे उसी हिसाब से आपकी कट ऑफ यहां पर निकाली जाएगी। फॉर एग्जांपल कि मैं यहां पर मानता हूं कि आपकी जो है मान लो सात हजार आपकी यहाँ पर वैकेंसी है, ठीक है, और एक एग्जांपल ले लो दस हजार बच्चे यहाँ पर आपके जो है लेने हैं उनको, ताकि मेडिकल वगैरह में बाहर हो या और हो, तो उसके बाद आपका सिस्टम जो है वो यहाँ पर सेट रहे, भाई सारे बच्चे वैकेंसी पूरी हो जाए। लेकिन यहाँ पर फिजिकल पास यहाँ पर जैसे हम मान के चल रहे हैं कि इक्कीस हजार करेंगे, ठीक है, अब यहाँ पर मैं मान के चलता हूँ कि तीस हजार बच्चे फिजिकल को पास कर गए, ठीक है। अब तीस हजार बच्चों को बाहर करना हो, ठीक है, एक यहां पर आप मान के चलो पंद्रह हजार बच्चों को बाहर करना और एक अट्ठारह हजार को बाहर कर, बाहर करना है, तो जितने कम बच्चों को बाहर करना है उतनी ही कट ऑफ कम रहेगी, जितने ज्यादा बच्चों को बाहर करना है उतनी कट ऑफ ज्यादा रहेगी। पहला फैक्टर। दूसरा फैक्टर क्या कहता है कि जितने भी बच्चों ने फिजिकल पास किया है, अब यहां पर कोई क्राइटेरिया नहीं है पेपर का, कोई क्राइटेरिया नहीं किसी के साठ नंबर है या किसी के सत्तर नंबर है। अब देखिए फिजिकल पास करने वाले मान लो मैं मानता हूं कि दस हजार में से सात हजार जो बच्चे हैं वो पिचहत्तर वाले हैं, ठीक है, या इससे ज्यादा वाले इक्कीस हजार आपने जो बच्चे पास किए, सॉरी इक्कीस हजार जो पास किए हैं उसमें से आप मान के चलो पंद्रह हजार बच्चे पिचहत्तर वाले हैं, ठीक है। ऐसे ही या फिर आपने जो इक्कीस हजार पास किए उसमें से पंद्रह हजार में मानता हूं कि पैंसठ, कितने अड़सठ वाले बच्चे हैं, ठीक है। सो यहां पर अब कितने बच्चे, कितने मैक्सिमम वाला बच्चे नंबर वाला फिजिकल को पास कर रहा है ये भी डिपेंड करेगा और उसी बेस पे कट ऑफ डिसाइड की जाएगी, क्योंकि अगर पिचहत्तर वाले को बाहर करना है तो कट ऑफ पिचहत्तर के ऊपर रखनी पड़ेगी, ठीक है। और अगर पंद्रह अड़सठ नंबर ये मैक्सिमम पार कर रहे हैं तो उनको बाहर करने के लिए उनसे थोड़ी बहुत ज्यादा रखनी पड़ेगी। तो ये डिपेंड करेगा फिजिकल पास कितने हैं, फिजिकल पास करने वाले का जो है वो रेशियो कितना रहेगा। फिर भी, फिर भी अगर आइडिया एक लेके चलते हैं, अगर हम इसको ही लेके चलते हैं तो यहां पर आप देख रहे हो दस नंबर का लगभग आपके पास दस या ग्यारह नंबर का आपका डिफरेंस यहां पर आ रहा है। सो अगर आप यहां पर लेके चलते हो तो पिचहत्तर नंबर आपकी जाती है, लेकिन लगता नहीं कि पिचहत्तर नंबर जो है वो आपकी जाएगी, क्योंकि कट ऑफ के जो है देखने के बाद यहां पर आपका बहत्तर से तिहत्तर नंबर के लगभग लगभग लगता है कि आपकी जो कट ऑफ है फाइनल उसका नंबर आ जाना चाहिए आपका, अगर प्रीवियस को कंपेयर करते हैं। बट लेकिन जो फाइनल कट ऑफ है ना बहुत एक वास्ट एक एरिया है, क्योंकि ये बहुत सारे फैक्टर्स को मिलके बनता है। जैसा मैंने बताया फिजिकल कितने पास कर रहे हैं, किस रेशियो के नंबर वाले पास कर रहे हैं, और उसके बाद ही फाइनल कट ऑफ का जायजा आ सकता है। लेकिन एज पर प्रीवियस ईयर आप कंपेयर कर सकते हैं कि अगर वहां दस ग्यारह बढ़ी है तो वहां आठ या दस नंबर तो इस बार भी जानी जानी चाहिए, इतनी तो उठनी चाहिए। ये आइडिया आप यहां से ले सकते हैं, ठीक है। चलिए, तो फाइनल कट ऑफ का आइडिया तो यही है कि प्रीवियस से आप कंपेयर करके चलो, दस है तो आठ या दस नंबर तो इस बार भी आप मान के चलो कि उठ जाए, ठीक है। और बाकी कम होती है तो अलग बात है, या दो नंबर ऊपर जाती है तो अलग बात है, बट इतना मार्जिन तो आप लेके चलो कि आठ से दस यहां पर मिल ही जाएगा। अब फिजिकल पास को लेकर भी बहुत सारी जो है वो बातें आ रही है कि लेट है इस बार, नहीं सॉरी इस बार टाइम आपको कम मिला है, पिछली बार टाइम ज़्यादा मिला था, तो इस बार फिजिकल जो पास है वो कम करेंगे। ये बहुत तरह के जो आइडियाज हैं वो यहाँ निकल के आ रहे हैं। लेकिन एक बात सोचिए आप, फिजिकल की जो डेट्स हैं वो टाइम टू टाइम आपको अलर्ट किया गया कि दिसंबर में है, उसके बाद फिर आपका जनवरी में है, तो आपको पहले से ही जो आइडियाज हैं वो मिलते जा रहे हैं कि हाँ मेरा 22 दिसंबर से स्टार्ट हो सकता है फिजिकल, आप तैयारी में लग गए हो। फिर उसके बाद हाँ मेरा जो 15 जनवरी से हो सकता है, आप तैयारी में लग गए हो, मेरा 27 से होना चाहिए तो आप तैयारी में लग गए हो। लेकिन जब आपके पास प्रीवियस ईयर में आपने देखा होगा कि आपका कंफर्मेशन ही नहीं था कि फिजिकल होगा क्या, हाथ में हाथ धरे बैठे थे, इस वजह से भी वहां पर जो रेशियो था या जो भी चीजें थी वो वहां पर अप डाउन आपको देखने को मिले थे। बट आप इस बार ऐसे भ्रम में मत रहिए, फिजिकल बहुत अच्छे से लोग पास करेंगे, बहुत अच्छे से मेहनत भी कर रहे हैं, बहुत अच्छे से हार्डवर्क कर रहे हैं। वो अलग बात है कि वो आपको बताते नहीं है या आपको कहीं भी वो जताते नहीं है, कमेंट्स में यही कहते हैं कि अभी हम नहीं कर रहे या नहीं कर रहे हैं, जो भी अपडेट आपको आ रही है। बट हर बच्चा जी जान से जिसका नाम आ गया वो फिजिकल में लगा हुआ है, ठीक है। तो आप भी लग जाइए और बे जी जान लगा के अपने फिजिकल की तैयारी कीजिएगा। फाइनल कट ऑफ तभी डिसाइड होगी जब आपका फिजिकल हो जाएगा, उसके बाद। उससे पहले फाइनल कट ऑफ की आंखें बंद कर दो और फिजिकल के ऊपर अपनी जो आंखें वो लगा दो, क्योंकि फिजिकल मेन है। फिजिकल में ही अगर आप रह गए तो क्या करोगे आप फाइनल कट ऑफ को जान के। अगर मैंने 50 बता दी, 60 बता दी, 80 भी बता दी, तो first physical, then we will discuss over final cut off, ठीक है। सो तैयारी करते रहो, बेस्ट ऑफ लक। नया साल है, नए जोश नई उमंग के साथ आप लग जाइए। होप्स आपके डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। सो मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच, नमस्कार, जय हिंद।